अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद इस्माइल और आप देख रहे हैं Smash Code। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर्स में CSS पढ़ा है और CSS के बैकग्राउंड के ऊपर हमने तफसीली चार से पाँच लेक्चर्स हमने पढ़ लिए हैं। अब हमारा आज का नेक्स्ट टॉपिक होगा जी CSS borders। इस पे जाने से पहले मैं एक बात बताता चलूँ जो मैं साथ साथ बताता भी रहता हूँ कि आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है तो आपको आएगा, सिर्फ वीडियोस देखने से ये नहीं आएगा। तो आप इसका कोड लिखा करें, साथ साथ इसकी प्रैक्टिस किया करें, इसमें से मसले कोई निकलें तो कमेंट किया करें ताकि वो मसले हल हों। तो जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका ये चीज़ें क्लियर होती जाएंगी और आप अच्छे वेब डेवलपर बन सकेंगे। क्योंकि एट the last भी जो चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ एज टू एज वो यूज़ नहीं होनी, आपने वो चीज़ें देख लेनी है कि किस चीज़ से क्या होता है और फिर क्लाइंट जैसा कहेगा, क्योंकि क्लाइंट ये तो नहीं कहेगा इस पर बॉर्डर लगा दो, इस पर बैकग्राउंड लगा दो, वो आपने खुद सोचना है कि इस पर क्या चीज़ लगती है। तो अगर आपने पढ़ी होगी, की होगी, तभी आप करेंगे ना। तो मैं रिकमेंड ये करूँगा कि आप रोज़ कम अज़ कम इसको चार घंटे दें और प्रैक्टिस करें। आज हमने पढ़ना है जी C S S borders. C S S borders हमने ये पहले भी पढ़े हुए हैं, लेकिन आज हमारा ये जो लेक्चर होगा और मज़ीद एक और लेक्चर भी होगा इसके ऊपर ही, उसमें हम तफसील से CSS के borders पढ़ेंगे ताकि कोई भी चीज़ कंफ्यूजन ना रह जाए। अच्छा, मैं यहाँ से इनलाइन स्टाइल सारा ख़त्म करने लगा हूँ ताकि अब हम एक्सटर्नल stylesheet में ही काम करें ताकि हमारा जो कोड है वो पढ़ने लायक हो। ठीक है, तो मैं यहाँ से stylesheet ये वाली अनलिंक कर रहा हूँ और अनकमेंट कर रहा हूँ। Stylesheet एक्सटर्नल stylesheet में कैसे लिखते हैं और एक्सटर्नल stylesheet क्या होती है ये मैंने पिछले लेक्चर्स में बताया हुआ है। तो आप CSS के लेक्चर्स शुरू से लेना स्टार्ट करें। अगर आप अभी ये लेक्चर पहली दफ़ा देख रहे हैं तो आपको समझ आ जाएगी कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं। C S S, C S S के जो borders होते हैं वो हम अलग-अलग साइड्स पे भी दे सकते हैं और एक ही साइड पे भी दे सकते हैं। अब जैसे ये क्लास हेडिंग दी हुई है, ठीक है, इस हेडिंग को हमने ये डिव जो है ना इस पूरी को अब लगेगा, जो भी बॉर्डर लगेगा जो हम लगाएंगे, क्योंकि हम क्लास से इसको पकड़ रहे हैं। तो ये CSS selector के नाम से भी मैंने एक लेक्चर दिया हुआ है जिसमें मैं बता रहा हूँ कि हम CSS में CSS selectors कैसे यूज़ करते हैं। तो ये हमने क्लास से उस डिव को पकड़ लिया और हम इसको अब बॉर्डर किस तरह किस तरह दे सकते हैं मैं बताता हूँ। अगर हम इस तरह बॉर्डर लिख रहे हैं तो इसका मतलब है वो चारों साइड पर लगेगा, ठीक हो गया। अगर हम इस तरह लिख रहे हैं बॉर्डर हाइफन टॉप, तो ये सिर्फ टॉप पे लगेगा, ठीक है। और ऐसे ही हम लेफ़्ट पे, राइट पे और बॉटम पे लिख सकते हैं। और उसके बाद हम उस चीज़ का बता सकते हैं कि हमने क्या करना है, बॉर्डर बॉटम कलर या बॉर्डर बॉटम स्टाइल या बॉर्डर बॉटम विड्थ। तो यानी कि हमारी ये तीन अगली प्रॉपर्टीज़ और चार साइड्स, ये सारा कुछ डायनामिक है, यानी हम इसमें से कोई एक भी यूज़ कर सकते हैं, हम चारों भी यूज़ कर सकते हैं, सारे यूज़ कर सकते हैं। तो आज हमने इसी को तफसील से पढ़ना है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि हमने border styles पढ़ने हैं, ठीक है। border styles हमने पहले भी ये चीज़ पढ़ी हुई है, पर आज ज़रा थोड़ी सी डिटेल में पढ़ेंगे हम किस किस तरीके से दे सकते हैं border styles और कौन-कौन से border styles होते हैं। तो border स्टाइल हम देख लेते हैं जी। मैंने इसमें अगर टॉप बॉटम कुछ डिफाइन नहीं किया तो इसका मतलब है वो सारों पे लग जाएगा, ठीक है। ये हम लिख लेते हैं। border स्टाइल हम दे देते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे देखा है डॉटेड का, ये हमने दे दिया जी डॉटेड। अब हम जाके देखते हैं अपने पेज पे हमारे पास आया, तो ये हमारे पास डॉटेड आ गया, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे चेंज करके देते हैं, यहाँ हमारे पास नेक्स्ट स्टाइल है डैश्ड का, D A S H E D, ठीक है। ये हमारे पास होगी डैश, पहले डॉट था, अब क्या हो गया डैश। नेक्स्ट हमारे पास क्या है सॉलिड। मैं ये सारे तकरीबन यूज़ करके दिखाऊंगा ताकि आपको पता लग जाए कि हमने कैसे सारे स्टाइल्स यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर सॉलिड ही यूज़ होता है, तो ये हमारा सॉलिड हो गया, ठीक हो गया। नेक्स्ट स्टाइल हमारे पास है जी डबल का, ये हमारे पास हो गया जी डबल का, ठीक है। ये डबल लाइन आ गई हमारे पास बॉर्डर की। उसके बाद हमारे पास है groove. Define a three D grooved border, the effect depends on the border colour value. तो ये जी कोई थ्री डी टाइप का है जो कि इतना कोई यूज़ नहीं होता, मैंने आज तक के करियर में नहीं यूज़ किया। मैंने ज़्यादातर ये बॉर्डर डैश डॉटेड और सॉलिड ही यूज़ किए हैं। तो ये कोई थ्री डी किस्म का जी बॉर्डर है ग्रूव। हम कलर देख के देखते हैं, कलर के साथ इसका कोई रिलेशन है। तो ये थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट ला रहा है, ठीक है, कलर के साथ। उसके साथ ये हमने सॉलिड करके देखा है तो ये सिंपल रेड कलर, ठीक है। लेकिन अभी हमने इसको ग्रूव करके देखा है तो अब ये थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट ला रहा है, ठीक है, उसकी वैल्यू के साथ, कलर की वैल्यू के साथ, यानी कि define a three D grooved border, the effect depends on the border colour value. Colour की जो वैल्यू है उस पर वो इफेक्ट कर रहा है, हमारा कलर थोड़ा सा कम हो रहा है, लाइट हो रहा है। रिज से क्या होता है, define a three D ridge border, the effect depends on the border colour value. अच्छा, रिज से भी हमारा यही होता है, रिज करके देख लेते हैं हम, ये ज़्यादा हो गया, उससे कम हुआ था, इससे ज़्यादा हो गया, ठीक हो गया। यानी कलर वैल्यू हमने अगर border style से सेट करनी है तो हम उसमें भी प्रॉपर्टीज़ दे सकते हैं। अगला इंसेट है और आउटसेट है, ये भी हमने यूज़ करके वैसे देखा हुआ पहले लेक्चर्स में। इंसेट करेंगे तो थोड़ा सा अंदर को चल जाएगा बॉर्डर हमारा। मैंने जब तक border color नहीं ना डिफाइन किया था तो उसका मतलब ये था कि वो ब्लैक ही होता है बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। border width डिफाइन कर लेते हैं कि इंसेट और आउटसेट, तभी आपको समझ आएगा। इसको टेन पी एक्स दे देते हैं। हर प्रॉपर्टी के बाद आपने ये सेमी कोलन ज़रूर लगाना है, तब वरना आपका कोड रन नहीं होगा। तो ये मैंने टेन पी एक्स दे दिया। अब अगर आप सिर्फ इस वाले को देखें तो ये अंदर हो गया हुआ, ठीक है, बाकी सारे बाहर हैं, और ये वाला भी अंदर को गया हुआ है। अब अगर हम इसी का उल्ट चाहते हैं, यानी कि हम चाहते हैं कि ये वाला और ये वाला अंदर को जाए, तो ये आउटसाइड कर देंगे हम इसको। अब ये वाला और ये वाला अंदर को चला गया और वो दोनों बाहर को आ गए, तो ये आउटसाइड है, ठीक है। ये हमारे बॉर्डर के सारे स्टाइल्स हमने आज पढ़ लिए हैं, ठीक हो गया। इसके बाद हमारा है जी Border Styles. अब हमने बॉर्डर की साइड्स पढ़नी, जैसे हमने पढ़ा ना कि हम बॉर्डर को टॉप से दे सकते हैं, लेफ्ट राइट हर जगह से दे सकते हैं। अब हमने उसकी प्रॉपर्टीज़ को कैसे डिफाइन करना है हम वो देखेंगे। तो अगर हम बॉर्डर को स्टाइल दे रहे हैं और हमने अलग-अलग स्टाइल देना है सबको, ठीक है, या फिर हम चलें स्टाइल को देख लेते हैं, चलें विड्थ रहे। अच्छा, बॉर्डर को हमने स्टाइल देना है और हमने जैसे हम अगर करें border style top, border style bottom, border style left, border style right, इस सारे को हम अलग अलग दे सकते हैं ना। यहाँ पे हमने दे दिया dotted border style top, sorry border top style, पहले हमारी साइड आएगी, उसके बाद हमारे हमने सारों को अलहदा अलहदा देना, ठीक है, ताकि हमें पता चल सके हम दे सकते हैं ये चीज़ भी। ये हमने चार border top, border bottom, बॉर्डर राइट और बॉर्डर लेफ्ट दे दिया, ठीक है। ये हमने चार अलग अलग बॉर्डर दिए, देखते हैं लगता है कि नहीं। अब ये देखें, ये हमारा टॉप का अलहदा है, लेफ्ट का अलहदा है, राइट का अलहदा है और बॉटम का भी अलहदा है, ठीक हो गया। तो हम ये दे सकते हैं। लेकिन अगर हमने ये सारा कुछ एक ही लाइन में करना हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ लिखेंगे border style, ठीक हो गया। और हम यहाँ पे क्लॉकवाइज चलेंगे। अगर घड़ी की सुई राइट से लेफ्ट साइड पे जाती है तो उस साइड से हमें चलना है। हमने पहले देना है जो भी हम यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे ना बॉर्डर के स्टाइल की, वो सबसे पहले लगेगी टॉप पे। हमने यहाँ पे दे दिया सपोज डबल। अब हमने सिर्फ स्पेस देनी है। अब हमने राइट साइड पे जो आएगा ना बॉर्डर हमें चाहिए, हमें राइट साइड पे, वो हमने लिख देना है। हम क्लॉकवाइज चल रहे हैं जैसे घड़ी चलती है, ठीक है। तो डबल डैश, अब आएगा बॉटम, राइट के बाद बॉटम फिर लेफ्ट, ऐसे हमारी घड़ी चलती है ना, पहले ऊपर फिर राइट साइड, फिर ऐसे ही हमारी सुई घूम रही होती है ना, डैश पे। फिर उसके बाद इसको क्लॉकवाइज को दोबारा समझा देता हूँ मैं। पहले बारह पे सुई होती है, फिर तीन पे, यानी कि बारह टॉप हो गया, तीन राइट साइड पे हो गया, छः बॉटम पे हो गया और फिर नौ लेफ्ट साइड पे हो गया। तो डैश के बाद हम बॉटम पे जा रहे हैं, तो बॉटम के लिए हम सपोज कर लेते हैं सॉलिड का, और चौथा हम लेफ्ट साइड के लिए कर लेते हैं डॉटेड, ठीक हो गया। अब हम देखते हैं हमारा सही हुआ कि नहीं। तो ये देखें, ये हमारा डबल हो गया, राइट साइड का हो गया, फिर बॉटम का हो गया और फिर लेफ्ट साइड का हो गया। तो ये हमने एक ही लाइन में चार प्रॉपर्टीज़ का काम कर लिया, ठीक हो गया। ये हमने चार इसको वैल्यूज़ दी हैं। अब हमने अगर चार वैल्यूज़ ना देनी हो, अगर हम चाहते हो हमने थोड़ी वैल्यूज़ देनी है कि वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि हम इसको थ्री वैल्यूज़ भी दे सकते हैं, इसको टू वैल्यूज़ भी दे सकते हैं और इसको वन वैल्यू भी दे सकते हैं। वन वैल्यू जब देंगे हम तो वो चारों पे एक जैसा लग जाएगा, ठीक है। जैसे हमने सपोज ये डबल दे दिया है तो ये चारों पे क्या लग गया, डैश, ठीक है। अब हम दोबारा देखते हैं और क्या दे सकते हैं। हम चार वैल्यू दे सकते हैं, चार वैल्यू वाला हमने देख लिया। अच्छा, अगर हमने देना है जी three values dotted solid double, तो क्या होगा, टॉप बॉर्डर हो जाएगा हमारा डॉटेड, राइट और लेफ्ट बॉर्डर हो जाएगा हमारा सॉलिड और बॉटम हो जाएगा हमारे पास डबल, यानी कि वो लेफ्ट राइट साइड को सेम दे देगा और टॉप और बॉटम को अलग अलग दे देगा जिस साइड से हम लिख रहे होंगे। जैसे हमने डॉटेड दे दिया तो ये लग जाएगा टॉप पे, डैश हमारा लग जाएगा लेफ्ट और राइट साइड पे और सॉलिड हमारा लग जाएगा बॉटम पे, ठीक है। जब तीन देंगे हम तो ये देखें लेफ्ट राइट साइड, एक सेकंड, ये तो हमने चार ही दे दिए, ये ख़त्म कर देते हैं। ये देखें लेफ्ट राइट साइड पे उसने सेम दे दिया और टॉप और बॉटम का चेंज कर दिया है एज़ पर ऑर्डर, यानी कि जिस साइड से हमने लिखा ये टॉप हो गया, ये लेफ्ट राइट हो गया और ये बॉटम का हो गया। सॉरी मैंने कोड को जूम इन नहीं किया।
चलें अब देख लेते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, अब हमने अगर दो वैल्यूज़ देनी हो, तीन भी देख ली, चार भी देख ली, एक भी देख ली, अगर हमने दो वैल्यूज़ देनी है तो वो क्या होगा, पहली वाली जो है वो टॉप और बॉटम को लग जाएगी, ठीक है, और दूसरी वाली जो है वो लेफ्ट और राइट को लग जाएगी। ये देखें हमने दिया डॉटेड और सॉलिड। डॉटेड लग गई हमारी लेफ्ट और टॉप और बॉटम को, और सॉलिड जो दी थी हमने वो क्या लग गई, लेफ्ट और राइट साइड पे। तो इस तरह हम ये दे सकते हैं, ठीक हो गया। आगे है जी बॉर्डर का कलर। तो बॉर्डर का कलर हम करके इसके बाद इस लेक्चर में इतना ही करेंगे, फिर अगले लेक्चर में बाकी हम देख लेंगे, ठीक हो गया। तो बॉर्डर का कलर भी हमने वैसे तो ये पढ़ा हुआ है, लेकिन हम दोबारा पढ़ लेते हैं। जैसे हमने border styles दिया है वैसे हम अलहदा से border color दे सकते हैं। यहाँ पे हम दे देते हैं जी ग्रीन, ये हमारा ये हमारा बॉर्डर का कलर ग्रीन हो गया है। और क्या कर सकते हैं हम, उसका हम नेम दे सकते हैं, जैसे भी हमने दिया ग्रीन, हेक्सा कोड दे सकते हैं, आरजीबी दे सकते हैं, एचएसएल दे सकते हैं, या फिर हम ट्रांसपेरेंट लिख सकते हैं। ये सारे कलर हमने पढ़े हुए हैं, ठीक है, कि हमने ये कैसे देने होते हैं। कलर्स के हमने चार से पाँच लेक्चर्स लिए थे, तो उसमें हमने बहुत तफसील से हमने सारे कलर्स जिस तरह हम दे सकते हैं हमने वो पढ़ लिया था। ये हमने ट्रांसपेरेंट दिया तो वो ख़त्म हो गए, नज़र ही नहीं आ रहा। ट्रांसपेरेंट का मतलब यही होता है ना, ख़त्म हो जाए, कुछ नज़र ना आए उसके अंदर से। उसके बाद हमारे पास है जी नोट लिखा हुआ है जी, if border colour is not set it inherits the colour of the element. अगर आपका border color नहीं डिफाइंड, ठीक है, तो उसने जो उसके अंदर एलिमेंट्स का कलर है, यानी उस एलिमेंट का जो भी कलर है, जैसे अब हम डिव की बात करें तो डिव का हमारा क्या कलर चल रहा है इस वक्त, इस वक्त हमारे डिव के टेक्स्ट का कलर है ब्लैक। अगर हम यहाँ पे नहीं डिफाइन करते, कलर नहीं डिफाइन करते और बॉर्डर हमने लगाया हुआ है, कोई भी लगाया हुआ है, सपोज सॉलिड लगाया हुआ है चारों साइड पे, तो वो कौन सा आ जाएगा, ब्लैक ही। अगर हमने कलर यहाँ पे उसका रखा हुआ है येलो और हमने उसका कलर डिफाइन नहीं किया तो कौन सा कलर आ जाएगा हमारे पास, येलो, ठीक है। इनहेरिट का मतलब होता है, इनहेरिटेंस का मतलब होता है कि जो उसका बाप, जैसे हम इनहेरिटेंस साइंस में भी पढ़ते हैं कि जो बाप के जीन्स होते हैं वो बच्चे में आ जाते हैं, ऐसे ही पेरेंट डिव के अंदर यानी कि वो एलिमेंट के अंदर जो भी चीज़ है वो उस बॉर्डर को भी वही इनहेरिट दे देती है। ऐसे ही ये जो कलर है ये इसको इनहेरिटेंस ले लेता है, border color इससे इनहेरिटेंस ले लेता है, जो कलर इसके पास होगा वही border color को उसने दे देना है, ठीक है। काफ़ी सारी CSS की प्रॉपर्टीज़ हैं जो इनहेरिट रूल पे काम करती हैं। अगर उसके पेरेंट के पास कोई चीज़ होती है तो वो भी वो चीज़ रख लेता है, अगर हम उस चीज़ को डिफाइन ना करें। अगर डिफाइन कर दें तो फिर वो वो नहीं करेगा कुछ भी। ये अब कलर येलो है तो येलो ही रहने देगा और वो बॉर्डर का कलर ग्रीन कर देगा, लेकिन अगर डिफाइन नहीं की तो उसने वो इनहेरिटेंस से उठा लेनी है चीज़, ठीक हो गया।
और एक चीज़ रह गई है जी हमारी specific color. The border color property can have from one to four values for the top border right. अच्छा, जैसे अभी हमने स्टाइल के लिए पढ़ा था वैसे ही हम इसमें भी एक वैल्यू, चार वैल्यूज़, दो वैल्यूज़, तीन वैल्यूज़ दे सकते हैं। एक वैल्यू दी तो चारों एक चारों साइड पे एक ही बॉर्डर लग जाएगा। दो वैल्यूज़ देंगे तो हम टॉप बॉटम और राइट लेफ्ट का अलग अलग हो जाएगा। ठीक हो गया। तीन वैल्यूज़ देंगे तो टॉप बॉटम का अलग अलग और राइट लेफ्ट का एक ही हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे दे देते हैं येलो, येलो बॉटम का हो जाएगा, ग्रीन टॉप का हो जाएगा और रेड लेफ्ट और राइट का हो गया। ठीक हो गया। और अगर हम चार वैल्यूज़ दे देते हैं तो चारों साइड क्लॉकवाइज मूवमेंट यानी कि टॉप, राइट, बॉटम और लेफ्ट पे अलहदा अलहदा कलर लग जाएगा। ये देखें सारों पे अलहदा अलहदा लग गए। तो ये था जी आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हमने border color पढ़ा है, border styles पढ़ा है और ये शॉर्ट हैंड रूल पढ़े हैं जिससे हम अलहदा अलहदा दे सकते हैं। और ऐसे ही हम border color भी अलहदा अलहदा दे सकते हैं, कोई इतना इशू नहीं है, लेकिन हमने इतना काम नहीं करना, हमने एक ही दफ़ा में सारा कुछ देना है। पूरा टॉप कलर ये अलहदा अलहदा भी दे सकते हैं। टॉप यहाँ पे हम, यहाँ पे हमारी ज़रूरत नहीं है हम ऑर्डर से चलें, हम अलहदा अलहदा जिस मर्जी साइड से चलें, बेशक बॉटम पहले ले आएँ। ये हाइफन लगाना ज़रूरी है, वरना प्रॉपर्टीज़ का नाम सही से नहीं लिखा जाएगा। अब इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। कमेंट कैसे करते हैं ये भी मैंने एक अलहदा से लेक्चर में बताया हुआ है, आप वो लेक्चर ले सकते हैं। ये देखें अभी भी अलहदा अलहदा लग गए हैं हमारे कलर्स, लेकिन हमने चार लाइनें लिखी हैं। इस चार लाइनों की बजाय हम अगर एक लाइन लिखें तो वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि हमारा कोड बहुत लेंथी होता है जाता है। जब हमने काम करना होता है तो हमें जल्दी से जल्दी काम करना होता है। ठीक है, तो ये था जी आज का लेक्चर। आज हमने border styles पढ़ा है और border color पढ़ा है और उसका शॉर्ट हैंड रूल पढ़ा है। आगे के तीन और हमारे इसके ही टॉपिक्स हैं, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा, इसकी प्रैक्टिस किएगा। अल्लाह हाफिज़।